Hey viewers, welcome to my channel Susmita mommy chef. चलिए साथ मिलके बनाते हैं आज उड़ीसा का एक authentic recipe Raga chana. उसके लिए ओवरनाइट सोक किया हुआ white peas में मैंने डाल दिया है नमक, हल्दी, वाटर और उसको मैं करूँगी एक विशल तक pressure cook at a medium heat. अभी आप देख सकते हैं मोटर पेसल में डाल दिया है मैंने अदरक, गार्लिक और ग्रीन चिलीज़। उसको हम अच्छे से कूट लेंगे और प्रिपेयर करके रखेंगे चॉप किया हुआ एक अनियन और फ्यू करी लीव्स। और जैसे ही हमारा प्रेशर कुकर प्रेशर रिलीज़ कर देता है तो आप देखिए कि हमारे चने कितने अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अभी हम करेंगे कढ़ाई में ऑयल गरम और स्प्लटर करेंगे उसमें क्यूमिन सीड्स। जैसे ही क्यूमिन सीड्स स्प्लटर हो जाए डाल देंगे हम उसमें थोड़ा सा एसोफोइटिडा, यस, हींग डालने से उसमें बहुत अच्छी सी टेस्ट आती है। नेक्स्ट हम पाउंडेड गार्लिक, जिंजर और ग्रीन चिलीज डाल देंगे और उसको हम करेंगे थोड़ी देर के लिए सौटे। जैसे ही 10 to 20 seconds के लिए सौटे हो जाएगी, डाल देंगे हम इसमें ड्राई रेड चिली। चिली आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। नेक्स्ट हम इसमें डाल देंगे फ्रेश करी लीव्स और साथ में हम करेंगे इसको कुछ देर के लिए सौटे। जैसे ही सौटे होके अच्छी सी एक एरोमा देने लगेगी तब हम उसमें डाल देंगे फाइनली चॉप किया हुआ अनियन। मैंने लिया है एक अनियन, उसको छोटे टुकड़ों में काट लिया है और अनियन में हम डाल देंगे फ्राई करते टाइम थोड़ा नमक ताकि वो अच्छे से ब्राउनिंग हो जाए। अनियन को हम स्लो टू मीडियम हीट में अच्छे से सौटे करेंगे ताकि वो इवनली फ्राई हो जाए। जैसे ही वो इवनली फ्राई हो जाएगी और थोड़ा सा ब्राउनिश हो जाएगी तब हम उसमें डालेंगे ड्राई मसाला। क्या ड्राई मसालाज डाल रहे हैं उसको जानने के लिए आप वीडियो को आगे तक ज़रूर देखें। देखिए अनियन अभी अच्छे से ब्राउनिश हो गई है। इस टाइम पे हम इसमें डाल देंगे एक चुटकी टर्मरिक पाउडर और 1/4 टीस्पून गरम मसाला। इसको अच्छे से करेंगे मिक्स और फाइनली हम इसमें डाल देंगे हमारा बॉईल किया हुआ वाइट मटर और उसको अच्छे से केयरफुली कॉशियसली मिक्स कर देंगे। आप इस टाइम पे हीट को स्लो रखिएगा। देखिए अच्छे से मिक्स हो गई है हमारी वाइट मटर हमारे मसालों के साथ। अभी नेक्स्ट इसमें और टेस्ट को एनहांस करने के लिए हम डाल रहे हैं half teaspoon of coriander powder and half teaspoon of curry powder. इसको भी हम बहुत अच्छे से बट जेंटली मिक्स कर देंगे। जैसे ये अच्छे से मिक्स हो गई, डाल देंगे हम इसमें स्पाइसीनेस के लिए red chilli powder. Red chilli powder डाल दिया है हमने अपने टेस्ट के हिसाब से, आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। अभी फिर से बहुत जेंटली हम एक अच्छा सा मिक्स देंगे और थोड़ी देर इसको स्लो हीट पर रखेंगे।
Spicy raga chana, ये उड़ीसा का, स्पेशली सदर्न उड़ीसा का एक बहुत ही authentic recipe है। बहुत spicy, yummy and delicious है। You can have it as a side dish in your lunch thali और you can have it as such. आप इसको इवनिंग मंचिंग टाइम पे भी खा सकते हैं। और मज़ेदार बनाने के लिए इसमें डालिए finely chopped raw onions, finely chopped green chillies, finely grated carrot, finely chopped green coriander leaves, थोड़ा सा स्क्वीज़ करिए लेमन जूस एंड स्प्रिंकल करें chaat masala. It is super delicious. Have it during your evening time and you love it. Trust me, ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। It's easy, it's yummy and आप बिगनर्स भी इसको बहुत ईजीली बना सकते हैं। अगर आप ऐसे ही आसान घरेलू रेसिपीज़ देखना, सीखना और रिक्रिएट करना चाहते हैं तो विजिट करें मेरा चैनल सुष्मिता मॉमी शेफ। वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट सुष्मिता खाना खजाना और शॉर्टकट वीडियोस में मिल जाएंगे खूब सारे घर का खाना। आप इनको बहुत आराम से रिक्रिएट कर सकते हैं। If you have any queries feel free to ask me. और बेल आइकन क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको मिलते रहेंगे मेरे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशंस। तो मिलती रहूँगी मैं आपसे नए नए वीडियोस में आसान घरेलू रेसिपीज़ लेकर। तब तक के लिए take care of yourself and your family. Sushmita is signing off today. Bye bye, see you all.